तो यहाँ पे क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? An object is drop from rest at a height of 150 metre and simultaneously another object is drop from rest at a height of 100 metre. तो इसने बोला है हमने दो ऑब्जेक्ट लिए, एक को हमने 150 मीटर की ऊंचाई से नीचे गिराया है और दूसरे को 100 मीटर की। What is the difference in their heights after 2 second if both the objects drop with same acceleration. तो उसने बोला हमें क्या करना है, वहाँ पे उसको हाइट से हमने गिरा दिया, तो हमें दो सेकंड बाद बताना है कि उन दोनों में उनकी हाइट में कितना डिफरेंस होगा। आफ्टर टू सेकंड उन दोनों की हाइट में वहाँ पे कितना डिफरेंस होगा अगर वहाँ पे दोनों का एक्सेलरेशन जो है वो क्या है हमारा सेम है। How does the difference in heights vary with time. तो यही हमें बताना है वहाँ पे अगर हाइट के साथ यहाँ पे कोई डिफरेंस हो रहा है या नहीं हो रहा, ठीक है। तो चलते हैं इसके सॉल्यूशन की तरफ। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे पहले बोला गया है कि एक पहला जो ऑब्जेक्ट है वो कितनी ऊंचाई से गिरा है, 150 मीटर की। तो हम उसको क्या मान लेंगे, एच वन मान लेंगे, मतलब पहली वाली का हाइट मान लेंगे। तो कितना है वो, 150 मीटर है। सेम इसी तरह से दूसरी वाली हाइट का हम क्या मानेंगे, एच टू मान लेंगे, जो कि हमारा यहाँ पे क्या है, 100 मीटर है, ठीक है। मान लो ये एक ऑब्जेक्ट है, यहाँ से इसको गिराया गया, तो ये इसकी हाइट यहाँ पे कितनी थी, 150 मीटर, और दूसरा ऑब्जेक्ट यहाँ नीचे से गिराया गया और इसकी हाइट यहाँ पे क्या थी, 100 मीटर, ठीक है। तो पहले वाला जो है ऊंचा है और दूसरा वाला यहाँ पर है, और इनको दोनों को दोनों के बीच का डिफरेंस मैं बता देता हूँ अभी, डिफरेंस इन हाइट। तो यहाँ पे अभी जो फिलहाल है विदाउट आफ्टर टू सेकेंड का नहीं है, उससे पहले का है। तो डिफरेंस इन हाइट यहाँ पे कितना डिफरेंस होगा ये देख लेते हैं। डिफरेंस इन हाइट, तो यहाँ हाइट में जो डिफरेंस है वो क्या है हमारा अभी 150 माइनस हंड्रेड होगा। 150 माइनस होगा तो उसको मैं एच मान लेता हूँ, और 150 माइनस हंड्रेड कितना होता है यहाँ पे 50 मीटर, ठीक है। यहाँ पे चाहे तो आप ये भी लिख सकते हो, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ H one minus H two किया है मैंने यहाँ पे, ठीक है। तो ये कितना हो गया हमारा हाइट यहाँ पे अभी 50 मीटर हो गया। अब हमें यहाँ पे देखना है कि कितना वहाँ पे उसने डिस्टेंस ट्रेवल करी है दो सेकंड में। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ distance travel in two second, distance distance travelled in distance travel in two second. तो दो सेकंड में वो वहाँ पे कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा। तो उसके लिए मैं यहाँ पे जो फॉर्मूला लगाऊंगा वो लगाऊंगा, कौन सा लगाऊंगा मैं, सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन, जिसका फॉर्मूला क्या होता है, एस हमारा स्मॉल एस क्या होता है यहाँ पे डिस्टेंस ही होता है, और U initial velocity T plus half A T square, A यहाँ पे एक्सेलरेशन है, टी हमारा टाइम है, ठीक है। तो यहाँ पे सारी चीज़ हमें लगभग गिवन है, तो हम यहाँ से निकाल सकते हैं। और जो यहाँ पे हम एक्सेलरेशन लेंगे, जो यहाँ पे एक्सेलरेशन लेंगे वो हम क्या लेंगे, 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ऐसा क्यों लेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो लग रहा है ग्रेविटी लग रही है, क्योंकि यहाँ पे ऊपर से कोई चीज़ गिराई गई है तो वहाँ पे कौन सा लग रहा है, ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है। तो ग्रेविटी यहाँ पे हमारी कितनी होती है, 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर ही होती है। तो यहाँ पे हम एक्सेलरेशन जो है जी के बराबर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे लिख लेता हूँ सारी वैल्यू।
यहाँ पे यू हमारा क्या था, इनिशियल वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी यहाँ पे जीरो थी। हमारा यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट था यहाँ पे, ये हमारा यहाँ पे क्या था, जीरो था। फिर यहाँ पे इंक्रीज हुई ना वेलोसिटी, बट जो हमारी इनिशियल वेलोसिटी जिसको हम इनिशियल यू मानते हैं वो हमारी क्या थी यहाँ पे ऊपर जीरो थी। फिर वहाँ से ऑब्जेक्ट यहाँ पे रिलीज़ किया गया। तो यू हम यहाँ पे क्या लेके चलेंगे, जीरो लेके चलेंगे। तो जीरो इंटू टी, तो टाइम हमारे यहाँ पे क्या था, टू था, ठीक है, ये हमारा सेकंड है। तो ये हमारे यहाँ पे क्या था, जीरो इंटू टू हो जाएगा, प्लस हाफ एक्सेलेरेशन मैंने भी बताया यहाँ पे क्या लेके चलना है, nine point eight, nine point eight into T का स्क्वायर, मतलब टू का होल स्क्वायर हो जाएगा, टाइम हमारा टू था। तो इसको मैं यहाँ पे काटता हूँ तो ये टू से ये इसका एक स्क्वायर कट जाएगा, और यहाँ पे जीरो इंटू टू तो यहाँ पे जीरो ही होगा, और नाइन पॉइंट एट को टू से कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे हमारा कितना आ जाएगा, S equal to nine point nine point eight into two कितना हो गया यहाँ पे, नाइनटीन पॉइंट सिक्स मीटर हो गया। कितना हो गया, नाइनटीन पॉइंट सिक्स मीटर हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे एच वन की हाइट और इसकी हाइट हम कर लेंगे आफ्टर टू सेकेंड। तो यहाँ पे कर लेता हूँ मैं आफ्टर टू सेकेंड। तो दो सेकेंड बाद में दोनों की हाइट में कितना अंतर होगा, तो एच वन हमारा जो होगा कितना होगा, एच वन हमारा पहले कितना था, वन फिफ्टी था, और one fifty minus nineteen point six, तो वन फिफ्टी में यहाँ पे क्या करूँगा, ये वाला डिस्टेंस माइनस कर दूंगा, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा H one, one thirty point four metre हो जाएगा। सेम यहाँ पे एच टू, एच टू में भी हमें यहाँ पे क्या करना है, एच टू हमारा हंड्रेड मीटर है, हंड्रेड मीटर में हमें क्या माइनस करना है, ये वाला। अब इसमें यहाँ पे माइनस करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, एट्टी पॉइंट फोर। यहाँ पे मुझे शॉर्ट में लिखना पड़ रहा है क्योंकि यहाँ पे जगह नहीं बची है, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ एट्टी पॉइंट फोर मीटर, ठीक है। अब यहाँ पे देख रहे होंगे इन दोनों का जो डिफरेंस भी है वन थर्टी पॉइंट फोर और एट्टी पॉइंट फोर का जो यहाँ पे डिफरेंस आ रहा है वो भी हमारा कितना आ रहा है, फिफ्टी मीटर आ रहा है। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे हमें यही चीज़ बतानी है कि height does not vary with time. तो यहाँ पे जो हाइट है उससे कोई मतलब नहीं है टाइम से, ठीक है। यहाँ पे जब एक्सेलेरेशन बढ़ रहा है या हाइट का कोई डिफरेंस है, यहाँ पे टाइम से यहाँ पे कोई रिलेशन नहीं है। यहाँ पे यही चीज़ बतानी थी ना, how does the difference in height vary with time. तो यहाँ पे लिखोगे there is no difference in heights vary with time, ठीक है। ये हमारा हो गया क्योंकि हमारी पहले जो डिफरेंस निकली थी हाइट में वो भी हमारी फिफ्टी मीटर निकली थी, और यहाँ पे भी हमने करा तो यहाँ पे भी इसके जो डिफरेंस है कितनी निकली है, फिफ्टी मीटर ही निकली है, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।